नमस्कार, आप सभी को हिंदी विभाग की ओर से आप सभी का स्वागत है। यहाँ पर जिस तरह से पहले पिछली वाली कक्षा में नॉन डिटेल में सेकंड लेसन प्रतिशोध में जिस तरह से माता पिता यानी पति पत्नी के बीच में जो संभावना यानी जिस तरह से पुत्र को लेकर जो झगड़ा हो रहा था, यहाँ पर श्रीधर ने कहा कि मैंने उसे दम्भी यानी बेवकूफ़ और बुज़दिल करके कहा और यहाँ पर सुशीला पूछती है अपने पति से कि आपने उसको एक एकांत में यानी अलग बुलाकर अकेले में बात की या फिर उसको सभी के सामने? तो वो कहते हैं कि मैंने सभी के सामने उसको डांट दिया। तुम महामूर्ख हो, दम्भी होकर के मैंने डांटा कर के कहती है, कहते हैं। तो सुशीला पूछती है, पंडितों के सामने पंडितों ने क्या कहा? श्रीधर कहते क्या, वे भारवी की ओर देखकर हंसने लगे। भारवी के स्वर में ही बोलकर वे उसका परिहास करने लगे और ताली पीटने लगे। सुशीला, और बेचारा भारवी? श्रीधर, भारवी ने एक बार व्यथा दृष्टि से मेरी ओर देखा, फिर गालीन से अपने हाथों से अपना मुख छिपा लिया और चुपचाप एक और चल, चला गया। सुशीला, आपने रोका नहीं? श्रीधर, नहीं, यदि रोकता तो अनुशासन की मर्यादा कैसे रहती? सुशीला, मेरा लाल से अधिक प्रिय आपका अपने अनुशासन की मर्यादा है। श्रीधर, सुशीला, मोह में मत बहो। अनुशासन की मर्यादा पर बड़े से बड़े व्यक्ति का बलिदान किया जा सकता है। सुशीला, ओह, आपके क्रोध को देखते हुए वह अब फिर घर लौट कर नहीं आएगा। मेरा भारवी अब घर लौट कर नहीं आएगा। आपने अनुशासन की वेद पर उसका बलिदान कर दिया। अब यहाँ पर जिस तरह से सुशीला कहती है कि आपने पंडितों के सामने उसे डांटा है तो पंडित क्या कहने लगे? तो पंडित एक दूसरे में अलग अलग बातें उठाकर, सुर उठाकर, थालियाँ पीटकर हंसने लगे, यानी क्लैप्स मारते हुए वो हंसने लगे। तो फिर वो कहती है तो बेचारा भारवी ने क्या किया? तो वो मुझे क्रोध वाली दृष्टि से यानी गुस्से से मुझे देखा और फिर वो अपने हाथों से अपना मुख छुपाए हुए वहाँ से उस पद यानी उस स्टेज से चला जाता है। तो उस समय वो कहती है कि आपको यानी रूल और रेगुलेशन अनुशासन सबसे इम्पोर्टेंट। तो उस समय ये कहते हैं कि अनुशासन करना वो मेरा रेस्पेक्ट यानी उसकी मर्यादा है।
और फिर वो कहते हैं कि जिस तरह से अनुशासन के लिए बहुत से बड़े बड़े व्यक्तियाँ भी अपना बलिदान यानी कुर्बानी यानी सैक्रिफाइस कर कर हैं करके वो कहने लगते हैं। क्यों इससे पहले भी मैंने उसके अनेक बार ताड़ना की है, फिर भी वह घर आया है, इस बार क्या क्यों नहीं आएगा? सुशीला, उसे आना होता तो इस समय तक वह अवश्य आ जाता। कहीं वह सुशी यानी ससुराल तो नहीं चला गया? श्रीधर, नहीं, वह मेरी आज्ञा के बिना उससे और एक पग भी नहीं रख सकता। सुशीला, तब कहीं उसे आत्महत्या? श्रीधर, चुप सुशीला, ये शब्द अपने मुख से ना निकालना। श्रीधर, पंडितों का पुत्र इतना पतित नहीं हो सकता। सुशीला, तब निश्चय ही वे देशांत चला गया। श्रीधर, हाँ देशांत जा सकता है, किंतु जिस श्रद्धा से वह तुम्हें सम्मान देता है उसी दे उसे देखते हुए वह तुम्हारी आज्ञा के बिना देशांत नहीं जा सकता। किसी के आने की ध्वनि। अब यहाँ पर जिस तरह से सुशीला के और श्रीधर के बीच में बातें होती रहती है तो उसने सुशीला ने कहा कि अब वो घर नहीं लौटेगा तो श्रीधर कहेंगे कि वो पहले भी मैंने उसे ऐसे ही डांटा था, वो घर लौटेंगे। पर वो कहती है कि सुशीला माँ कहती है कहीं वो आत्महत्या तो नहीं। तो उस समय पिता कहते हैं चुप, ऐसी वाली अशुभ बातें ना करें, तो आपके मुँह से शुभ निकलना है यानी अच्छी बातें निकलना है। कहीं वो इस देश से कहीं और तो चला तो नहीं गया। और फिर वो कहते हैं कि जिस तरह से वह ससुराल यानी अपनी पत्नी के माता पिता के घर ना कहीं चला गया तो उस समय श्रीधर कहते हैं मेरी आज्ञा यानी मेरे परमिशन के बिना वो एक स्टेप भी वहाँ पर वो नहीं रख सकता, तो वो कैसे जा सकता है। और फिर इस देश से दूसरे देश को यानी देशांत यानी एक राज्य से दूसरे राज्य इस तरह से जो चला गया होगा तो उस समय यानी राज्य से देशांत, देश से देश को तो चला गया होगा करके कहने पर वो कहते हैं कि जिस तरह से वो तुम्हारा जो प्रेम है वो तुम्हारे आज्ञा के बिना वो नहीं जा सकता। सुशीला उल्लास वह आया।
यानी किसी के आने की ध्वनि। तो कोई वहाँ पर आ रहा है तो सुशीला के मन में प्रेम उत्पन्न हो गया, शायद मेरा पुत्र आ गया होगा। पुकार कर भारवी भारवी मेरा लाल करके वो पुकार कर जाती है। तो देखने पर श्रीधर पुकार कर भारवी, सेविका का प्रवेश। सेविका, नहीं मैं हूँ स्वामी आभा। सुशीला, आभा भारवी नहीं आया। सेविका, अब तक कवि नहीं आए, मैं तो समझती थी कि वो इस समय तक आ गए होंगे। सुशीला, वो अभी तक नहीं आया, तू जा जल्दी से उन्हें खोज ला, जल्दी जा मेरी अच्छी आभा। आभा, मैं अभी जाती हूँ स्वामिनी, अभी खोज कर लाऊँगी, किंतु आप भोजन तो कर लें। मैंने पाकशाला में जाकर देखा, आपका भोजन रखा है, आपने उसे छुआ भी नहीं है। स्वामिनी, भोजन कर लें तो बड़ी कृपा हो। सुशीला, आभा तू जा, मैं भोजन ना करूँगी, मुझे कष्ट ना दे। अब यहाँ पर जिस तरह से सुशीला जाती है कि शायद वो भारवी आ गया करके, और पीछे उनके पति भी जाते हैं, तो उस समय भारवी नहीं, यहाँ पर आभा आकर है। तो उस समय आभा उनके घर की नौकरानी दासी, तो उस समय वो कहती है कि मैं हूँ स्वामिनी, यानी स्वामी स्वामिनी इसका अर्थ अन्य लिंग में। तो वो कहते हैं कि जिस तरह से आपको भोजन कर लीजिए, यानी मैंने भी प्रतीक्षा की, पर मैंने सोचा कि भारवी जी यानी स्वामी जी आ गए हैं, पर वो कहते हैं कि नहीं वो नहीं आया, तो जल्दी से उन्हें ढूंढ कर खोज कर लेकर आ। तो उस समय ये कहती है कि आप भोजन कर लीजिए, मैंने पाकशाला जिसे डाइनिंग रूम कहते हैं वैसे ही पहले के काल में नीचे बैठकर खाने के लिए खाने वाले स्थान को पाकशाला भी कहा जाता है, जैसे आजकल जो डाइनिंग रूम करके कहा जाता है। अब वहाँ पर मैंने भोजन वैसे ही रखा है, देखा तो आप नहीं खाए। तो वो कहते हैं कि सुशीला मुझे बहुत कष्ट ना दे, तुम जाकर पहले मेरे पुत्र को ढूंढ कर लेकर आओ। मुझे क्षमा करें, एक निवेदन और है। महाकवि से परिचित एक युवती प्रवेश चाहती है, वो स्वामी के दर्शन की अभिलाषा रखती है। श्रीधर, मेरे दर्शन की? मैं इस समय किसी से नहीं मिल सकूँगा। सुशीला, आने दीजिए, संभव है कवि से परिचित होने के कारण उससे अपने लाल के संबंध में कुछ सूचना मिल सके। आभा, बुला ले।
आभा, जो आज्ञा जी जाती है। सुशीला गई। आभा कहती है कि मैं भोजन कर लूँ। श्रीधर, सुशीला, मैं तुम्हारे हृदय के दुख को समझता हूँ। मैं निश्चय ही प्रातःकाल सब जनपदों में जाऊँगा और भारवी को खोज कर तुम्हारे पास ले आऊँगा। सुशीला, आपके अनुशासन की मर्यादा तो भंग न होगी। श्रीधर, अनुशासन के स्थान पर अनुशासन और प्रेम के स्थान पर प्रेम है। प्रेम पर ही अनुशासन निर्धारित है और अनुशासन पर ही प्रेम। यदि प्रेम न हो तो अनुशासन का कोई मूल्य नहीं। सुशीला, आपके विश्वास है कि भारवी किसी जनपदा में मिल जाएगा? श्रीधर, मुझे विश्वास है कि जब वह अनियमित कार्यों से मुक्त हो तो किसी न किसी जनपद में अवश्य मिल जाएगा। जनपद का अर्थ है जो पब्लिक प्लेसेस होती है और पब्लिक जो वहाँ पर रहती हैं। अब यहाँ पर राज्य के बहुत से लोग अलग अलग स्थानों में रहते हैं। जिस तरह से डिटेक्टिव जासूसों को बोलकर भेजा जाता है, उसका भी आधार होता है। अब यहाँ पर आभा कहती है कि यहाँ पर कोई एक स्त्री आकर है भारवी से मिलने के लिए, यानी स्वामी जी आपसे मिलने के लिए। उस समय वो कहते हैं कि श्रीधर अभी मैं नहीं मिल पाऊँगा। उस समय सुशीला कहती है कि शायद उससे कोई ना कोई पता चल जाए कि मेरा पुत्र को के दर्शन होकर हैं या क्या कोई ना कोई थोड़ा सा क्लू यानी सुराग मिल सकता है, तो उन्हें आने की आज्ञा दे। तो उस समय आभा जाती है और उन्हें अंदर बुला लेकर आने के लिए जाती है। उस समय श्रीधर कहते हैं कि मैंने अभी जाकर खोज निकालता हूँ। तो उस समय यहाँ पर सुशीला कहती है, अनुशासन आपका कहीं भंग ना हो जाए। तो उस समय वो कहते हैं, अनुशासन यानी जो डिसिप्लिन एक प्लेसमेंट और एक बेसमेंट की तरह होती है, उसके सामने प्रेम, लव, अफेक्शन ये सारी चीज़ें भी इम्पोर्टेंट होती है। पर वहाँ के रूल और रेगुलेशन वहाँ पर और घर के रूल और रेगुलेशन को मुझे यानी जिस तरह से उसके आगे चलना है। धन्यवाद।